Class nine supplementary chapter three Iswaran the storyteller. Mahendra ने गणेश को अपने रसोइये Iswaran के बारे में कहानी सुनाई। महेंद्र एक कंपनी में जूनियर सुपरवाइजर के तौर पे काम करता था, जो अलग अलग कंस्ट्रक्शन साइट्स को अलग अलग कंस्ट्रक्शन साइट्स पर किराए पर क्या करवाते थे? सुपरवाइजर्स को अपॉइंट करवाते थे, जैसे कि फैक्ट्रीज हो गई, ब्रिजेस हो गए, डैम्स हो गए, ठीक है। और महेंद्र का काम क्या था कि उस साइट पर जितने भी मौजूद मजदूर हैं, जो भी लेबर है, उसके ऊपर उसको ध्यान रखना पड़ता था, उनके ऊपर नज़र रखनी पड़ती थी कि कौन अपना काम सही से कर रहा है और कौन नहीं कर रहा है। और क्या होता था कि अक्सर उनको अपनी जगह जो थी वो बदलनी पड़ती थी, जैसे कि और वो साइट्स कैसी होती है, जैसे कोल माइनिंग हो गई, रेलवे ब्रिज कंस्ट्रक्शन साइट हो गई, है ना, या कोई केमिकल प्लांट हो गया। तो इस तरीके के अलग अलग डिफरेंट जगहों पर वो काम करना उनको पड़ता था। अब महेंद्र जो था वो बैचलर था, मतलब उसकी शादी नहीं हुई थी, उसका कोई परिवार नहीं था, तो इसलिए वो मतलब अब जहाँ भी वो अपॉइंट करा जाता था, है ना, जिस भी कंस्ट्रक्शन साइट पे, जिस भी काम पर, जिस भी लोकेशन में जाता था, तो जिस साइट का काम होता था, क्या होता है कि वो अपने वर्कर्स के लिए रहने की जगह, है ना, अरेंज कर देते हैं। तो इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं थी, जैसे टेंट भी नहीं थे, है ना, सर्किट हाउस में अच्छे अच्छे से अच्छे उसने मतलब मैनेज कर लिया था खुद को, है ना। अब उसकी खुद की फैमिली नहीं थी, लेकिन उसने क्या किया था, उसको जहाँ भी रहना पड़ता था ना, तो वो अच्छे से खुद को और कंडीशन में भी खुद को मैनेज कर लेता था। अब महेंद्र के पास एक फ़ायदा ये था कि उन उसके साथ उसका जो रसोइया था Iswaran, वो भी था। Iswaran महेंद्र के बहुत ज़्यादा करीब था और हर जगह उसके साथ जाता था। उन्होंने उन डिफ़िकल्ट सिचुएशंस के बारे में भी कभी शिकायत नहीं करी जिनमें उनको रहना पड़ा। उसने उसके लिए क्योंकि Iswaran जो था उसने उसके लिए खाना बनाया, उसके कपड़े धोए, रात में उससे बात करके मतलब उसको कंपनी देता था। Iswaran की एक बहुत ज़्यादा अच्छी खूबी ये थी कि वो कहानियाँ सुनाने में बहुत अच्छा था और अपनी कहानियों से महेंद्र को एंटरटेन करता रह, रहता था, जो कि डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर होती थी। महेंद्र गणेश को बताता है कि Iswaran एक अच्छा रसोइया था, मतलब उसके हाथों में जादू था, वो खाना बहुत अच्छा बनाता था। जब भी वो किसी नई जगह पर अपॉइंट होता था, है ना, किसी नई जगह पर काम करने के लिए जाता था, तो वो कुछ ही टाइम में खाना पकाने के लिए जितनी भी ज़रूरत की चीज़ें होती थी, फिर चाहे वो सब्जियाँ हो या फिर मसाले हो या और भी कोई दूसरे इंग्रेडिएंट हो, उनको बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी इकट्ठा कर लेता था। क्योंकि वो ऐसी जगहों पर रहते थे जहाँ बहुत से लोग नहीं रहते थे। धातु की जैसे चादर होती है ना, जिंक शीट, तो उन चादरों से बनी हुई जो छतें होती हैं, है ना, उस आ, उस जगहों पर ऐसा लगता था जैसे वो कोई जादू करेगा एकदम से और कहीं से भी सारी सामग्रियों को इकट्ठा कर लेगा खाना बनाने के लिए।
महेंद्र सुबह जल्दी उठता, तैयार होता, नाश्ता करके अपने काम पर निकल जाता था। वह अपना दोपहर का जो खाना था वो साथ ले जाते थे। उनके जाने के बाद ISWARAN उनके रहने की जगह को साफ करते, महेंद्र के कपड़े धोते, है ना, और अच्छे से स्नान करता था। वो कई बाल्टी पानी लेता था नहाने के लिए, और जब अपने सिर पे पानी डालता था तो अपने मन में जैसे हम कुछ बड़बड़ाते हैं ना, कुछ ऐसे विश करते हैं, वो करता था और तब पानी सिर पे डालता था। इसके बाद वो दोपहर का खाना खाते थे और तमिल भाषा में अपनी पसंदीदा किताब पढ़ते थे। ISWARAN जो कि किताबें पढ़ते थे उनमें जो भी लिखा हुआ होता था, है ना, उनको बड़े ही उससे बहुत ज़्यादा ना मतलब इम्प्रेस से हो जाते थे, बहुत प्रभावित हो जाते थे उससे, और वो फिर उसके बाद सोने चले जा, जाता था। अब जब ISWARAN घर में सारा काम करता था, खाना पीना, कपड़े धोना, है ना, महेंद्र के, तो जब खाली टाइम होता था तो वो किताबें पढ़ता था और किताबों भी किताबें भी मतलब ऐसी पढ़ता था उसमें कहानियाँ होती थी और बड़ी मतलब उसको दिलचस्प तरीके से महेंद्र को घर आने पर उसको सुनाता था। अब महेंद्र को याद है कि वो एक छोटी सी घटना को भी बहुत ज़्यादा रहस्य है ना और, और मतलब आश्चर्य के साथ सुनाता था, जिससे जो सुनने वाला है ना वो बहुत ज़्यादा दिलचस्प हो जाता है, मतलब उसका इंटरेस्ट आ जाता था सुनने में। फिर वो एक एग्जाम्पल देता है कि ये कहने के बजाय कि वो राजमार्ग पर जैसे चल रहा था, है ना, एक जगह पे, तो उसकी नज़र एक पेड़ पर पड़ी जो टूट कर सड़क पर गिर गया था। लेकिन इसी बात को ISWARAN जो था उसने इसे बताने के लिए अपने जो चेहरे के एक्सप्रेशंस थे और जो बॉडी लैंग्वेज थी ना उसका यूज़ करा। वो कहता है ISWARAN इसी बात को कि जो सड़क है ना वो खाली है और वो बिल्कुल अकेला है। इससे सुनने वाले के मन में ना सस्पेंस आ जाता है कि हाँ भाई अब क्या होगा। फिर वो कहता है कि अचानक उसने देखा कि सड़क के उस पार एक बहुत बड़ा जानवर लेटा हुआ है। जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहा था उसका मन उसे मुड़ने के लिए और वापस जाने के लिए कह रहा था, मतलब घबरा रहा था। जैसे ही वो उसके पास पहुँचा तो उसने देखा कि एक पेड़ है और जो गिर के सड़क पर गिर पड़ा है। पेड़ की जो ब्रांचेस थी वो फैली हुई थी और उनको देख के ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई बहुत बड़ा जानवर हो। महेंद्र कहते हैं कि ISWARAN की ये जो टैलेंट था ना उसने एक सिंपल सी कहानी को भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, दिलचस्प बना दिया और इसी इसी चीज़ को उन्हें मतलब मंत्रमुग्ध कर दिया था। हालाँकि वो जानता था कि कुछ कहानियाँ जो थी वो सच नहीं थी, लेकिन ISWARAN ने उन्हें जिस तरीके से सुनाया वो इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग था कि महेंद्र कुछ नहीं कहता था और चुपचाप उसकी बात को सुनता रहता था। महेंद्र को ISWARAN द्वारा बताई गई एक और स्टोरी याद आती है। ISWARAN ने कहा कि उनका जो पैतृक गाँव है, मतलब जहाँ पर उनका जन्म हुआ था, जहाँ से वो बिलोंग करते हैं, वो एक बहुत बड़े विशाल जंगल से घिरा हुआ था जो पेड़ों से भरा था। लकड़ी के जो बड़े-बड़े लट्ठे होते हैं ना।
वो व्यवसायिक उद्देश्यों के लिए बेचे गए। मतलब उनको जो लट्ठे होते हैं, जो मोटी मोटी लकड़ी होती है, वो उनको बेच दिया बेच दिया जाता है। उन्हें हाथियों द्वारा वाहनों पर ले जाया गया। वो विशाल हाथी थे और अगर वो पागल हो जाते तो मतलब उनके कंट्रोल से बाहर हो जाते और महावत उन्हें वश में नहीं कर पाता। मतलब जो कंट्रोल करने वाले एलिफेंट को होते हैं ना, उसको महावत कहते हैं। इस इसके बाद एक हाथी से जुड़ी एक और विस्तृत कहानी जो थी उसका आयोजन किया गया। अब क्या होता है कि एक दिन एक हाथी लकड़ी के बाड़े से मतलब जहाँ पर हाथियों को रखा जाता है, वहाँ से वो भाग गया और इधर उधर घूमने लगा। झाड़ियों पर वो हमला करने लगा और जो जंगली ब्रांचेस थी, जो लताएँ थी, है ना, उसको तोड़ने लग गया और मतलब जितनी भी शाखाएँ थी सारी उनको तोड़ने लग गया। आप फिर वो कहते हैं कि आप जानते हैं श्रीमान, जब हाथी पागल हो जाता है तो उसका बिहेवियर कैसा होता है। Iswaraन अपनी इस अपनी ही कहानी में इतना ज़्यादा मतलब एक्साइटेड हो जाता था, इतना ज़्यादा खो जाता था वो कि वो फर्श से कभी-कभी उठ जाता था और पागल हाथी की नकल करते हुए अपने पैर पटकते हुए इधर-उधर कूदने लगता था। अब जैसे कि ISWARAN स्टोरी सुना रहा है तो वो आगे बताता है कि जैसे ही हाथी उनके शहर की जो बाहर की बाउंड्री थी, जो सीमा थी, उस पर पहुँचा तो उसने क्या करा, बाड़ को तोड़ दिया था। और वो जो बाड़े थी जहाँ पर उनको रखा जाता था एलिफेंट को, वो ऐसी लग रही थी मानो जैसे किसी बड़े से हाथी के लिए एक माचिस की तीली हो। हाथी मेन सड़क पर पहुँच गया और फल, मिट्टी के बर्तन, कपड़े जैसी अलग-अलग चीजें बेचने वाली जो भी शॉप्स थी, जो दुकानें थी, उसको भी उसने तोड़ दिया था। लोगों को पता नहीं चला इसलिए वो इधर-उधर भागने लगे। तब भी वो एक स्कूल की दीवार तोड़ते हुए उस का जो प्लेग्राउंड था वहाँ पे जा घुस घुस गया जहाँ पर कि वो स्टूडेंट्स खेल रहे थे। सभी छात्र जो थे वो वापस अपनी अपनी क्लासेस में भाग गए और उन्होंने अपने जो दरवाजे थे उनको बंद कर लिया। हाथी जोर जोर से चिंघाड़ता हुआ स्कूल के जो मैदान था वहाँ पे घूमता रहा। उसने फुटबॉल मैदान में गोल पोस्ट तोड़ दिया, वॉलीबॉल कोर्ट में लगा हुआ जो जाल था वो भी फाड़ दिया, पानी के जो ड्रम थे उसको भी पैर मारकर उसने तोड़ दिया और जितने भी पौधे वौधे लगे हुए थे वो सब तोड़ दिए। अब जो शिक्षक थे, जो टीचर्स थे, वो स्कूल की छत पर चढ़ गए और हेल्पलेस होकर देखते रहे कि हाथी ने स्कूल की जितनी भी प्रॉपर्टी थी वो उसको पूरा नष्ट कर दिया है। आसपास एक भी आदमी नजर नहीं आ रहा था और नगर की सब जितनी भी सड़कें थी ना वो बिल्कुल खाली थी क्योंकि सभी लोग उस पागल हाथी से डरे हुए थे।
अब ISWARAN बताते हैं कि जब ये इंसिडेंट हुआ तब वो स्कूल की जूनियर क्लास में पढ़ रहे थे। वो छत से हाथी को देख रहे थे और अचानक उसने एक टीचर से छड़ी ली और नीचे स्कूल के प्लेग्राउंड की ओर भागा। जब हाथी ने एक छोटे लड़के को, यानी ISWARAN को, जो कि उस टाइम पे छोटे थे, एक लड़के को अपनी तरफ आते हुए देखा तो उसने जोर से शोर मचाया। उसने एक पेड़ की शाखा को अपने तने में उठा लिया, अपना पैर जमीन पर मारा, जिससे हवा में क्या हुआ, बहुत सारी मिट्टी और धूल उड़ गई। हाथी ISWARAN को एक तरीके से धमकी दे रहा था, लेकिन जो लड़का था यानी जो ISWARAN था वो बिल्कुल भी उससे डरा नहीं। हाथ में छड़ी लेकर धीरे धीरे हाथी की ओर बढ़ने लगा। कई लोग अपने घरों की छतों पर चढ़ गए थे और इस इंसिडेंट को देख रहे थे। वो अभी भी खड़े हुए थे सारे लोग और बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित थे ये देखने के लिए कि मतलब इस इंतज़ार में थे कि आगे होगा क्या। ISWARAN ने देखा कि हाथी की जो आँखें हैं वो लाल रंग की थी, जो मतलब गुस्से से एकदम खूब भरी हुई थी। जैसे ही ISWARAN पर हमला करने जैसे ही वो ISWARAN पर हमला करने वाला था, उसने फिर से अपनी सूंड उठाई और जोर से उसने आवाज़ निकाली। तभी ISWARAN ने अपनी जितनी भी एनर्जी थी, जितनी भी पावर थी, उसको इकट्ठा करके हाथी के तीसरे पैर के नाखून पर तेजी से मारा। जो कुछ भी हुआ उससे हाथी जो था बिल्कुल एकदम स्टन रह गया, मतलब एकदम हक्का बक्का रह गया। फिर उसने थोड़ी बहुत मतलब थोड़ी बहुत उसने अपनी बॉडी की मतलब मूवमेंट करी, फिर उसके बाद वो पूरी तरीके से कांपना शुरू हो गया, है ना, और बेहोश होकर वो ज़मीन पर गिर गया। इसके बाद ISWARAN कहानी को बीच में ही अधूरा छोड़ देते हैं और वो कहते हैं कि रात के खाने के लिए देरी हो रही है, तो इसीलिए वो स्टोव जलाकर खाना गर्म करने के लिए स्टोव गैस जला करके आते हैं। अब क्या होता है कि वो आ, महेंद्र जो कि इस कहानी को बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट से सुन रहा था, उसको ये जानने की बड़ी मतलब क्यूरियस था वो कि आगे क्या हुआ होगा, तो वो थोड़ा निराश हो गया क्योंकि बीच में ही वो जो स्टोरी थी वो छूट गई। तो लौटने पर वो कहानी को जारी नहीं रखेगा ISWARAN, क्योंकि वो महेंद्र में क्या करना चाहता था, एक जिज्ञासा जगाना चाहता था। तो महेंद्र जो एंड में जानने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक था कि ISWARAN से कहानी को ख़त्म करने के लिए कहेगा। ISWARAN बस यूँ ही शायद उसको कह देंगे कि भाई हाथी जो था उसको होश में लाया गया बाद में, और जो आ, मतलब जो एनिमल डॉक्टर्स होते हैं ना, जो एनिमल्स को चेक करते हैं, उसको बुलवाया गया होगा। और दो दिनों के बाद जो महावत है, मतलब जो हाथी को मतलब रखते हैं, हैंडल करते हैं, उसको वापस जंगल में वो ले जाएगा। कुछ इस तरह का उन्होंने एंड में शायद बता दिया होगा।
महेंद्र ये जाने के लिए भी बहुत ज़्यादा उत्सुक था कि वो जो लड़का था मतलब जो ISWARAN था उस टाइम पे छोटा था, तो एक छोटे से ISWARAN ने उस बड़े से हाथी पर कैसे काबू पाया, मतलब कैसे उसको हैंडल किया। ISWARAN ने कहा कि उन्होंने जापानी मार्शल आर्ट का आ, मतलब क्या करा, मार्शल आर्ट दिखाया। वो बताते हैं कि अ, ये या तो कराटे थे या फिर जुजित्सु। तो ISWARAN जो थे वो अ, उन्होंने इस बारे में कहीं पे पढ़ा था कि जो मार्शल आर्ट है वो नर्वस सिस्टम को पैरालाइज करके किसी को बेहोश कर देती है। तो ISWARAN हर दिन रोमांच से भरी और डर से भरी कोई कोई ना कोई स्टोरी ना सुनाते ही रहता था। तो कभी-कभी महेंद्र को लगता था कि ये जो कहानियाँ हैं वो क्या है, इमेजिनेटिव है, मतलब काल्पनिक है। लेकिन फिर भी ISWARAN जिस तरीके से अनोखे तरीके से उसको सुनाता था ना, तो उस सुनाने की वजह से उन्होंने इसे सुनने का मतलब बहुत ज़्यादा आनंद मिलता था, एक्साइटमेंट और ज़्यादा आ जाती थी। क्योंकि वो जहाँ पर रहते थे वहाँ कोई एक तो टेलीविज़न सेट नहीं था, है ना, कि वो अपना टाइम पास कर सके। तो क्या होता था, ये जो ISWARAN उनको कहानियाँ सुनाता था ना, वो महेंद्र के लिए एंटरटेनमेंट के तौर पे होती थी। एक सुबह महेंद्र नाश्ता कर रहा था। ISWARAN ने उससे पूछा कि वो रात के खाने के लिए कोई स्पेशल खाना तैयार कर सकता है क्योंकि वो एक अच्छा दिन है। उन्होंने कहा कि उस दिन उन्होंने फैमिली के जो भी बुजुर्ग हैं जो मर गए हैं उनकी आत्मा की शांति के लिए एक विशेष खाना तैयार किया है। तो ISWARAN एक स्वादिष्ट रात मतलब एक रात को बड़ा स्वादिष्ट खाना तैयार करता करता था और महेंद्र ने उसे खाना पकाने के कौशल की काफ़ी ज़्यादा प्रशंसा करी। तो अपनी तारीफ को सुनकर ISWARAN बहुत खुश हुआ, लेकिन अचानक से सडनली क्या हुआ, उसने भूतों की से रिलेटेड एक कहानी सुनाना शुरू कर दी जो कि महेंद्र को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। ISWARAN ने महेंद्र से कहा कि कारखाने की जो जगह है वो पहले मृतकों को वहाँ पर मतलब जो मर जाते थे उनको वहाँ पे पहले दफना दिया जाता था। स्वादिष्ट खाने के बाद महेंद्र आ, मतलब जो महेंद्र है वो मतलब एकदम जो खुशी वाला एक थॉट होता है ना उसके झटके से वो बाहर निकला। और ISWARAN ने आगे कहा कि पहले ही दिन जब वो सब्जियाँ खरीद कर लौट रहा था तो उन्होंने जमीन पर एक आ, किसी आदमी की खोपड़ी पड़ी हुई देखी। बाद में भी उसे उस जगह पर बहुत सी खोपड़ी और हड्डियाँ पड़ी हुई दिखाई दी।
ISWARAN ने कहा कि कभी-कभी उसे रात में ना भूत दिखाई देते हैं। हालाँकि वो उनसे डरता नहीं था क्योंकि वो एक बहादुर व्यक्ति था, लेकिन एक बार उसने एक औरत को, है ना, एक औरत का एक मतलब बहुत ही भयानक भूत देखा। और उस टाइम पे क्या थी, पूर्णिमा की रात की बारह बजे थे, ठीक है, तब वो उसको दिखाई दिया। वो बहुत ही ज्यादा बदसूरत थी, उसके बाल उलझे हुए थे और उसका जो चेहरा था वो सिकड़ा हुआ और मुरझाया हुआ था। ये एक अजन्मे बच्चे को गोद में लिए हुए कंकाल जैसा लग रहा था। तो महेंद्र बीच में ही उसको रोक देता है, महेंद्र को, क्योंकि कहानी जो थी ये पसंद नहीं आई और उसने बड़ा मतलब तीखे तरीके से उसको ISWARAN को डांटा, है ना, डांटा पट दिया कि और कहा कि तुम पागल हो गए हो क्या। महेंद्र ने कहा कि भूत प्रेत नहीं होते हैं। उन्होंने कहा कि ये ISWARAN की क्या थी, इमेजिनेशन थी, कल्पना है। उन्होंने ISWARAN को अपना चेकअप कराने के लिए कह दिया कि भैया तुम अपना चेकअप कराओ, अपने पाचन तंत्र और जो अपना जो दिमाग है ना उसकी जाँच कराने की जरूरत है तुम्हें, और अपना ये क्योंकि वो बकवास कर रहा था ना जो कि हाँ भाई पूर्णिमा की बारह बजे की रात ही वो दिखाई दी औरत इस तरीके, क्योंकि महेंद्र ने उससे अपने ये जो डाइजेस्टिव सिस्टम था उसको चेक कराने के लिए कहा, क्योंकि उनका मानना था कि कोई इंसान कब्ज से जब पीड़ित हो, पीड़ित होता है ना कब्ज से, तो उसे बुरे सपने और भूत प्रेत आत्माएँ वगैरह इन सबके सपने आने लग जाते हैं। नेक्स्ट डे डे महेंद्र ने सोचा कि ISWARAN जो था उसको डांट पड़ी है, है ना, तो वो कुछ दिन तक के लिए चुप रहेगा, है ना। लेकिन अगली सुबह क्या हुआ कि वो क्या देखता है कि हंसमुख और बातूनी ISWARAN को देखकर वो बहुत ज्यादा हैरान हो गया। और महेंद्र ने ये देखा है कि देखा कि वो जो बहादुर, वो बहुत बहादुर था, लेकिन उसके अपोजिट ISWARAN ने जो कहानी सुनाई थी उससे वो बहुत ज्यादा मतलब कहीं ना कहीं उसके दिमाग में वो बात ना बैठ गई थी। तो क्या हो रहा था कि हर रात अब वो जब भी सोता था ना तो अपने बिस्तर पर जाने से पहले वो खुद को आ, मतलब खुद को कंफर्म करने के लिए कि मतलब कोई है तो नहीं आसपास, तो खिड़की से झाँक करके भी देखता था हर रात के आसपास कोई भूत तो नहीं है। उन्होंने कोई भूत तो हालाँकि नहीं देखा, लेकिन उन्होंने क्या देखा, एक तो अंधेरा और कारखाने की जो टिमटिमाती हुई रोशनी थी उसको देखा बस। ISWARAN की ये कहानी सुनने के बाद महेंद्र ने पूर्णिमा की रात को सफेद रंग का एक लैंडस्केप जैसा देखा, एक दृश्य। जैसा कि ISWARAN ने उसको अपनी कहानी में बताया था कि पूर्णिमा की रात को एक औरत के भूत का जो साया है वो उसे दिखा था, तो उसने उस रात बाहर ही देखना बंद कर दिया क्योंकि उसे किसी बदसूरत से भूत से टकराने से मतलब थोड़ा डर था।
अब क्या होता है कि एक रात जब महेंद्र सो रहा था तो किसी के रोने की आवाज़ उसको सुनाई देती है, जिससे उसकी नींद खुल गई। उसने सोचा कि ये हो सकता है चूहों की चूहों की तलाश में किसी बिल्ली की भी हो सकती है और वो दोबारा से सोने की जाने की कोशिश करने लगा। लेकिन ये जो आवाज़ थी वो और ज़्यादा से मतलब तेज़ हो गई और उसने फिर मतलब सोचा कि ये तो किसी के किसी इंसान की लग रही है आवाज़। तो महेंद्र खिड़की से बाहर झांकना चाहता था देखने के लिए कि आखिर कौन है, लेकिन उसने खुद को रोक रखा था क्योंकि उसे डर था कि अगर उसने कोई भूत वूत देख लिया तो हो सकता है वो मर भी जाए। तो रोने की आवाज़ जो थी वो और भी ज़्यादा तेज़ हो गई और ये बिल्ली की आवाज़ तो मतलब बिल्कुल भी नहीं लग रही थी। महेंद्र अपने आप को रोक नहीं पाया और बाहर झांकने के लिए वो नीचे झुका और अपना सिर थोड़ा सा उसने ऊपर उठाया। सफ़ेद रंग की चांदनी में महेंद्र को भूत दिखाई दिया। उसने एक हाथ में गठरी पकड़ रखी थी। महेंद्र घबरा गया भाई अब उसे देखकर और वो ज़ोर ज़ोर से सांस ले रहा था और बिस्तर पर वापस जाके वो पड़ गया। कुछ टाइम के बाद उसे मतलब बहुत ज़्यादा डरावने से एक्सपीरियंस से होने लगे। मतलब मतलब जो डरावने से उसके मतलब जो अनुभव हो रहे थे उससे वो उबर गया। उसने सोचा कि शायद उसका जो मतलब मन है वो उसे भूत दिखा रहा है क्योंकि उसने स्टोरी सुनी थी ISWARAN की। जैसा वो उसके बारे में सोच रहा था उसने खुद को आ, मतलब एक तरीके से कंफर्ट किया कि एक्चुअल में कोई भूत नहीं है और उसका जो दिमाग है वो उसके साथ गेम खेल रहा है, मतलब उसको ये सारी चीज़ें सोचने पर मतलब फोर्स कर रहा है। जब तक महेंद्र उठा, नहाया धोया, उसने नाश्ते के लिए बाहर आया, तब तक वो पिछली रात का जो भी उसका भूत वाला एक्सपीरियंस था वो उसको भूल गया था। ISWARAN ने उसका स्वागत किया, उन्हें अपना दोपहर का खाना और अपना बैग दिया। जैसे ही महेंद्र जाने वाला था, ISWARAN ने मुस्कुराते हुए कहा कि उस दिन महेंद्र ने उसे बड़े बदसूरत भूत के बारे में डिस्कस करने के लिए डांटा था, लेकिन कल रात महेंद्र ने खुद उसे देखा। ISWARAN ने पिछली रात महेंद्र की भी चीखें सुनी थी। अब जब मतलब ISWARAN जो था उसे ये कह रहा था कि पिछली रात तुम्हारे कमरे के मतलब बाहर से जब मैं गुजरा है ना तो चीखने की आवाजें आ रही थी। तो ISWARAN की जो टिप्पणी थी उसने महेंद्र को और भी ज्यादा फिर से डरा दिया था। वो हालाँकि भूल गया था उस बात को, लेकिन वो फिर से उसने उसको डरा दिया। उसने आगे उसकी बात को पूरा ही नहीं होने दिया महेंद्र ने, और वो जल्दी से अपने काम की तरफ निकल गया, अपना नाश्ता वास्ता बैग लेकर के। फिर उन्होंने इस नौकरी से इस्तीफा देकर जो भूतिया जगह थी उसको छोड़ने का मतलब उन्होंने फैसला कर लिया, क्योंकि अब वो वहाँ पर नहीं रह सकता था, क्योंकि उसके दिमाग में, उसके जहन में वो चीज़ घुस गई थी। तो वो उसका मतलब ऐसा लग रहा था कि वो वहाँ रह ही नहीं सकता है। ओके, सो क्लास ये थी इसकी स्टोरी। इसके जो राइटर्स थे वो हैं R K Laxman. Do like, share and subscribe and keep watching. Thank you.